बहुत ही मीठा लग रहा है ये फल। Hello guys, welcome to my YouTube Ray Vlog official में आपका स्वागत है। अगर मेरे यूट्यूब ब्लॉग चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो में सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए मैं आज पहाड़ का एक ऐसा फल दिखाऊंगा जो टमाटर जैसा गोल होता है और ये फल पीला, लाल और नारंगी कलर का होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए हम लोग दिखाएंगे कि ये फल किस तरह होता है और इसको किस तरह खाया जाता है। तो मेरे वीडियोस में बने रहें और देखें और वीडियो का मज़ा लें। देखिए हम लोग फाइनली पहाड़ के ऊपर की ओर चढ़ रहे हैं। देखिए काफ़ी बड़ा पहाड़ है और हम लोग धीरे धीरे जा रहे हैं। देखिए बहुत सारा पत्थर भी है और देखिए किस तरह धीरे धीरे हम लोग ऊपर की ओर उठ रहे हैं। देखिए बहुत सारा पत्थर है पहाड़ के ऊपर। हम लोग पहाड़ की ऊपर की ओर जा रहे हैं जहाँ ये इसका पेड़ है। तो हम लोग देखिए बहुत धीरे धीरे उठ रहे हैं। देखिए बहुत सारा पत्थर है, पहाड़ में चढ़ने में दिक्कत हो रहा है काफ़ी। तो देखिए हम लोग धीरे धीरे जा रहे जा रहे हैं ऊपर की ओर जहाँ इसका पेड़ है, ये फल का पेड़ है। तो देखिए हम लोग फाइनली आधा दूर पहुँच चुके हैं। तो देखिए हम लोग फाइनली पहाड़ की ओर चला आए हैं जहाँ जो इसका पेड़ है। तो बने रहें, इसका वृक्ष किस तरह होता है और फल किस तरह होता है दिखाऊंगा। हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं जहां ये वृक्ष स्थित है। देखिए ये इसका पेड़ है जो कि इनका फल टमाटर का जैसा गोल पीला लाल नारंगी कलर का होता है। तो देखिए बहुत बड़ा पेड़ है और ये पेड़ में अभी देखिए चढ़ने वाला है और फल को तोड़ेगा और मैं खा के भी दिखाऊंगा कि यह किस तरह लगता है इसका स्वाद। देखिए भारी पेड़ आया हुआ है, ये इसका पेड़ है। देखिए देख रहे हैं इनका फल टमाटर जैसा गोल और ये पीला लाल नारंगी कलर का है। ये देखिए ये लाल है और ऊपर पीला पीला है जो अभी कच्चा है, अभी पका नहीं है। और देखिए ये बहुत बड़ा पेड़ है जो भारी पेड़ में आया हुआ है इनका फल। और इनको तोड़ने के लिए देखिए एक लड़का ऊपर की ओर चढ़ा है, जो पका पका फल है उनको तोड़ रहा है। देखिए भारी पेड़ में आया है और इसको खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और ये फल हमारे लिए बहुत ही लाभदायक है। देखिए हर डाली में देखिए गुच्छा बन के आया है ये फल। तो इनको देखिए किस तरह तोड़ रहा है। देखिए जो पका पका है वह फल को तोड़ रहा है। बहुत ही बड़ा पेड़ है और कुछ फल नीचे भी गिरा है, देखिए वहाँ रखा है इकट्ठा करके।
और तोड़ तोड़ के देखिए रख रहा है कैसे। और ये देखिए इनका फल किस तरह ये पीला है, ये देखिए पीला है, ये लाल है और देखिए यहाँ कुछ नारंगी भी है। ये तिल तीन कलरों में इनका फल आता है। जो अभी देखिए पीला वाला कच्चा है और कुछ देखिए लाल भी है और कुछ नारंगी है। ये धीरे धीरे अभी पक रहा है, फाइनली नहीं पका है। देखिए टूट गया। हाँ देखिए इस तरह का फल होता है। ये टमाटर का जैसा देखिए इतना बड़ा साइज होता है और ये पीला, लाल और नारंगी कलर का होता है, जो खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगता है और हमारे लिए ये फल काफ़ी लाभदायक है। तो देखिए किस तरह एक भाई चढ़ के पेड़ में तोड़ रहा है और एक जगह हम लोग देखिए इकट्ठा करके रख रहे हैं ये फल को। देखिए बहुत सारा अभी तोड़े हैं और इसको अभी खा के हम लोग दिखाएंगे कि किस तरह इनका स्वाद लगता है और इनसे क्या-क्या लाभें हैं और ये फल किस महीना में आता है। तो देखिए हम लोग फाइनली अभी तोड़ ही रहे हैं। और देखिए एक डाली में बहुत ही है इनका फल। देखिए ये डाली भर चुका है, कितना सुंदर लग रहा है ये केंदु तेंदू का फल। और देखिए ये अभी कच्चा है तो धीरे-धीरे पकने ही जा रहा है और कुछ फल नीचे भी है। देखिए इनका पत्ता भी काफ़ी ही सुंदर दिखता है देखने में। इनका पत्ता भी बाज़ार में हम लोग बिक्री करते हैं, जो काफ़ी ही डिमांड है बाज़ार में इनके पत्ता का। और देखिए इनका पेड़ है जो काफ़ी मोटा है। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ये अभी कच्चा है और देखिए धीरे-धीरे ये कलर होने ही जा रहा है। कुछ दिनों के बाद ये भी फल पक जाएगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये तेंदू का फल। और ये देखिए ये तेंदू फाइनली पक चुका है और इसको देखिए तोड़ेंगे। ये देखिए तेंदू पक चुका है और ये देखिए किस तरह टमाटर का जैसा गोल है और ये फाइनली पक चुका है। देखिए काफ़ी ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो हम लोग एक जगह इसको इकट्ठा करके रख रहे हैं। देखिए बहुत सारा इकट्ठा करके रखे हैं और अभी खाएंगे हम लोग इसको। देखिए यही है तेंदू का फल जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में और हमारे शरीर के लिए इनका फल काफ़ी ही लाभदायक है। और देखिए ये इनका पेड़ है, यही पेड़ में आया है। और देखिए पहाड़ों में कुछ मंजूर भी है। देखिए किस तरह अपना धुन में ये कर रहा है। देखिए तो देखिए हम लोग पहाड़ी की फल को देखिए तोड़ के एक जगह इकट्ठा करके रखे हैं और हम लोग इसको किस नाम से जाना, किस नाम से जानते हैं। तो देखिए तेंदू का ये फल को हम लोग तेंदू कहते हैं। तेंदू का वानस्पतिक नाम Dispyros malabarica है और इसको अंग्रेजी में गोब परसिमन कहते हैं। भारत के विभिन्न प्रांतों में तेंदू को भिन्न नामों से पुकारा जाता है। तेंदू काला, तेंदू गाबा, गाब, केंदु, कुसारत और बहुत सारे ही नामों से जाना जाता है ये फलों को। और ये देखिए टमाटर का जैसा गोल गोल होता है और कुछ देखिए पीला भी है, लाल और नारंगी कलर का है। ये देखिए पीला है और देखिए ये लाल हो गया है और कुछ देखिए नार, नारंगी कलर का है जो फाइनली देखिए पक गया है। ये Tendu Fal पेड़ों में जनवरी से अप्रैल माह तक आता है। तेंदू का फल मीठा तथा स्वादिष्ट तो है ही, इसके फल व छाल का आयुर्वेदिक महत्व भी है। इसके पत्ता व फूल का संग्रहण कर बिक्री करने से ग्रामीण को अच्छा आय होती है। इसके पत्ता को भी हम लोग बिक्री करते हैं जिससे हम लोग को अच्छा आमदनी होता है और इसका पत्ता का बहुत ही डिमांड है। साथ ही इसका दवाइयाँ भी बनती है। तेंदू पेड़ के फल, छाल, बीज और पत्ता सभी का आयुर्वेदिक महत्व है। विभिन्न प्रकार के रोगों के उपचार के लिए यह काम। देखिए ये फल केंदु टमाटर के समान दिखने वाला एक फल है जो मुख्य रूप से यह पहाड़ियों और जंगलों में ही पाया जाता है। ये फल पीला, लाल और नारंगी रंग में नजर आता है। ये फल आकार में गोल होता है। इसके फलों के भीतर चीकू के समान मधुर तथा चिकना गूदा रहता है जिसे खाया जाता है। Tendu Fal पोषक तत्वों से भरपूर होता है। Tendu Fal को कच्चा भी खाया जाता है। हालांकि कच्चा फल फल स्वाद में थोड़ा कड़वा होता है। Tendu Fal खाने से आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। Tendu Fal में विटामिन ए की मौजूदगी होती है। Kendu Fal में वजन घटाने की क्षमता भी होती है। ये फल बहुत ही लाभदायक है हमारे लिए और बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इनको खाने से बहुत ही लाभ मिलता है हमें। तो चलिए मैं खा के दिखाऊंगा कि इसके किस तरह खाया जाता है। तो देखिए यही जंगल का फल है जो हमने बोला था कि जो टमाटर के जैसा पहाड़ों में फल पाया जाता है। तो देखिए यही फल है ये और इसको हम लोग तेंदू के नाम से जानते हैं। देखिए ये कितना बड़का बड़का है और ये फल पीला, लाल, नारंगी कलर का होता है। ये देखिए ये पीला कलर का है, ये देखिए नारंगी कलर का है और ये देखिए लाल कलर का है, जो तीन कलर में होता है और फाइनली पक के यह लाल हो जाता है। तो देखिए किस तरह आया हुआ है पूरा फल। और देखिए हम लोग बहुत सारा अभी जाके तोड़े हैं पेड़ों में।
देखिए, और ये फल हमारे लिए बहुत ही लाभदायक है। तो चलिए मैं खा के दिखाऊंगा कि ये फल किस तरह खाया जाता है। तो चलिए देखिए, तो एक भाई भी है, ये भी खा के दिखाएगा। भाई देखिए, खा के दिखाइए कि कैसा लग रहा है फल। तो देखिए ये इसका ये है चोकला है, इसको हम लोग छुटाएंगे। देखिए इसको किस तरह अभी छुटाएंगे, ये धीरे धीरे आपको देखिए छुटाना है इसको। देखिए इस तरह आपको छुटा लेना है और देखिए धीरे धीरे आपको खोलना है इस तरह। तो देखिए इसका अंदर आप देखिएगा, सॉरी गिर गया। देखिए इसको हम लोग खोलें तो धीरे धीरे देखिए इसका अंदर देखिए किस तरह गूदा है और इसी को हम लोग को खाना है। देखिए और इसके अंदर देखिए बहुत सारा गूदा है, तो हम इसको खा के दिखाएंगे। बहुत बहुत ही मीठा लगा हमको और बहुत ही स्वादिष्ट लगा। तो देखते हैं इसके अंदर कितना बड़ा बीज निकलता है। तो देखिए इनका अंदर कितना बड़ा बीज निकला। ये इनका तेंदू का बीज है, तेंदू फल का बीज है जो इसके अंदर निकलता है। तो चलिए मैं यहाँ रख दिया इसको। और बहुत सारा फल है जो अभी खाएंगे और कुछ घर भी ले जाएंगे। बहुत मज़ा लग रहा है खाने में और ये फल हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक है और बहुत ही लाभदायक है। अगर आपको वज़न घटाना है तो ये फल ज़रूर खाइए, आपको वज़न घट जाएगा। अगर आपका यदि जो ठोर फाट रहा है तो ये फल को एक बार ज़रूर खा के देखिए। ये फल खाने से आपका ठोर भी नहीं फटेगा, जो काफ़ी लाभदायक है। देखिए एक भाई भी अभी खा के दिखाएगा किस तरह लगेगा खा के, आपको बताएगा। तो देखिए हम खा ही रहे हैं, काफ़ी हमको मज़ा लगा खा के ये फल। और ये देखिए हम इसको साफ कर दिए। ये इसका चोकला है जो काफ़ी स्वादिष्ट लगा हमको खाने में और काफ़ी मीठा लग रहा है। कैसा लग रहा है भाई खा के?
बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है ना, मीठा लग रहा है।
हाँ।
देखिए ये भाई को भी बहुत पसंद लगा ये फल और इसको भी काफ़ी मीठा लग रहा है। देखिए देखिए फल के साथ साथ लगता है कि हम चोकला भी खा जाएंगे। काफ़ी मज़ा लगा हमको। देखिए फल के साथ साथ हमको लगता है चोकला भी खा जाएंगे और बहुत ही मीठा लग रहा है। जंगल का एक ऐसा फल जिसे आप खाते होंगे तो एक बहुत ही मीठा लग रहा है। फल के साथ साथ आप चोकला को भी खा जाइएगा। देखिए इतना स्वादिष्ट लगता है ये फल। ये इसका चोकला है और इसके अंदर देखिए ये फल है, लग रहा है हम इसका चोकला को भी खा जाएंगे। साथ ही और फल है, लगता है इसको भी चोकला खा जाएंगे। देखिए बहुत ही मीठा लग रहा है ये फल। साथ ही हमारा भाई भी किससे खा रहा है। आ काफ़ी स्वादिष्ट लगा। तो मैंने जंगल का फल दिखा दिया कि जंगल का फल किस तरह होता है और मैंने खा के भी दिखा दिया। तो आप लोगों को वीडियो किस तरह लगा? अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं आप सबों को इस तरह का वीडियो दिखाने को मिले। तो चलिए, thank you, नमस्कार। मैं इस तरह का वीडियो आप सभी को लाते रहूँगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Bye bye.